नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। बात करें bank of baroda की क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ गए हैं एंड यहाँ पर कंपनी ने जो सबसे पहली चीज़ बताई है वो बताई है कि bank has not delivered any kind of dividend right now. तो ये भी आपको कोई भी डिविडेंड यहाँ पर पे नहीं कर रहे हैं। तो ये पहला पॉइंट हो गया जिससे रिटेल इन्वेस्टर को थोड़ा सा दुख होगा जिन्होंने इन्वेस्टमेंट करी हुई है। अब जानने की कोशिश करते हैं कि बैंक के हालात कैसे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं इनकम की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में चार तरह की इनकम बताई हुई है, उसके बाद सेकंड पॉइंट पे हम डायरेक्ट बात करेंगे यहाँ पर टोटल इनकम के ऊपर। बैंक में रिजल्ट में बहुत चीज़ें होती हैं देखने वाली, इन्हीं के लिए हम सभी चीज़ों को कवर नहीं कर पाएंगे। अगर सभी चीज़ों को कवर करेंगे तो वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी। तो हम यहाँ पर सिर्फ मेन मेन टॉपिक्स को ही कवर करेंगे। तो यहाँ पर जो अभी इनकम आई है वो आई है twenty one lakh fifty three thousand two hundred ninety one lakh, और जो कि पिछले क्वार्टर में थे twenty lakh thirty nine thousand two hundred twenty two, और पिछले ईयर की बात करें तो वो था twenty one lakh fifty three thousand three hundred ten. तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाई है। और अगर बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो ठीक रहा है। कोविड की वजह से सभी बैंक पे इम्पैक्ट पड़ा है और सभी बैंक्स के रिजल्ट हैं उनमें हमें डामाडोली देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर भी हम ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं लगा सकते। उसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे profit loss of the ordinary net profit of loss ordinary activity. बात करेंगे यहाँ पर direct net profit loss for the period, जो कि है अभी लॉस दिखा रहा है। लॉस कितना दिखा रहा है तो मैं आपको बता दूं वो है one lakh four thousand six hundred fifty lakh, जो कि पिछले क्वार्टर में था one lakh six thousand one hundred eleven lakh, और अगर पिछले साल की बात करें तो वो था five fifty thousand six hundred sixty के पास। तो यहाँ पर अच्छी खासी हमें कंपनी लॉस में जाते हुए देखने को मिली, जो कि एक बड़ा ही ज़्यादा मतलब कि इशू है। और लेकिन अगर बात करें यहाँ पर अर्निंग पर शेयर की तो आप देख सकते हैं जो कि है टू पॉइंट टू फोर पिछले क्वार्टर की बात करें तो टू पॉइंट थ्री ज़ीरो पिछले ईयर की बात करें तो वन पॉइंट सिक्स टू। तो कंपनी ने यहाँ पर अगेन हमें निराश करा है, जो कि होना ही था क्योंकि रिजल्ट ही ऐसे आए हुए हैं। अगर बात करें यहाँ पर एन पी ए की, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन हो जाता है किसी बैंक के लिए, तो अभी करंटली कंपनी के जो ग्रोस यहाँ पर निकल के आ रहे हैं एन पी ए वो हैं sixty six lakh sixty seven thousand ninety lakh, जो कि पिछले क्वार्टर में थे sixty three lakh eighteen thousand one hundred fifty, जो कि पिछले ईयर में थे sixty nine thousand three hundred eighty one के पास। तो यहाँ पर कंपनी के जो एन पी ए हैं, ग्रोस एन पी ए, वो काफ़ी ज़्यादा आए हैं, तो ये भी एक कंसर्न है। उसके बाद अगर नेट एन पी ए की बात करें तो अगेन वो भी ज़्यादा आए हुए हैं, तो ये भी एक नेगेटिव साइड है। ग्रोस एन पी ए भी यहाँ पर कंपनी के बढ़ गए हैं। मतलब कि अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी के रिजल्ट इतने ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं है जितने आने चाहिए थे, तो ये एक कंसर्न है। अगर यहाँ पर बात करते हैं कुछ मेन मेन पार्ट्स की कि कंपनी में कोई अगर कुछ अच्छी चीज़ें हुई हैं, यहाँ पर सभी लोन के बारे में बताया हुआ, आप चाहें तो इसकी पीडीएफ देख सकते हैं डाउनलोड करके। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा टोटल रेवेन्यू, जो कि मैंने आपको ऊपर बताया था। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर टोटल एसेट्स की, जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, तो यहाँ पर कंपनी के जो एसेट्स हैं वो भी कम हुए हैं पिछले साल के मुकाबले। तो बात करें ओवरऑल कंपनी के रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं जितनी एक्सपेक्टेशंस थी। तो बाकी सभी बैंकों के रिज़ल्ट भी आए हैं बट वो भी इतने ख़राब नहीं है। तो ये अब आपके ऊपर है कि आप इस निर्णय कैसे लेते हैं। प्लीज़ comment करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाली वीडियो कभी भी आपसे मिस ना हो। अभी के लिए दोस्तों शुक्रिया।